हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल chatkarachatpat पर। आज मैं बना रही हूँ Besan ke laddu. Besan ke laddu बहुत ही आसानी से बन जाते हैं घर में और बिल्कुल मार्केट वाला टेस्ट आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेसन के लड्डू बनाना। इसके लिए मैंने यहाँ दो कटोरी बेसन या 200 ग्राम बेसन लिया है। सूजी दो बड़े चम्मच या फिर 35 से 40 ग्राम है लगभग। 75 ग्राम चीनी पाउडर लिया है, आप चाहे 100 ग्राम भी ले सकते हैं। 100 ग्राम यहाँ पे शुद्ध देसी घी ली है और 4 से 5 इलायची का पाउडर लिया है। अब हमें एक कढ़ाई को गर्म करना है और उसमें डालना है घी। घी हमें एक बार में ही सारा नहीं डालना है, थोड़ा सा घी बचा के रखना है क्योंकि ज़्यादा घी डल जाने से भी लड्डू जो है वो अच्छी तरह से बनकर तैयार नहीं होता है। तो इसीलिए हम घी डाल के कड़का लेंगे और उसमें डालेंगे हम बेसन। और बेसन डालने के बाद बिल्कुल लो फ्लेम रखेंगे हम गैस का, क्योंकि बेसन जो है वो लो फ्लेम पर ही धीरे-धीरे करके भुनाता है। इसे हम हाई फ्लेम पे नहीं भून सकते हैं। तो रेगुलरली चलाते हुए बेसन को भुनना है। चलाते चलाते बेसन का कलर थोड़ा सा जब डार्क हो जाता है और सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगती है, तब हमें समझना चाहिए कि बेसन जो है वो अच्छी तरह से हमारा भुनकर तैयार हो रहा है। और इसी क्रम में तब हमें डाल देना है सूजी। बेसन भुनने में अधिक समय लगता है और सूजी जो है वो कम समय में ही भुनकर तैयार हो जाता है। तो 3 से 4 मिनट सूजी को चलाने के बाद सूजी भी भुनकर तैयार हो जाती है। और अब हमें डालना है इसमें इलायची पाउडर। इलायची पाउडर को डाल के भी अच्छी तरह से मिला लेना है। अब सूजी का कलर भी डार्क हो चुका है और बेसन का कलर भी डार्क हो चुका है। देखने से ही समझ में आ जाएगा क्योंकि बहुत ही सोंधी सोंधी सी खुशबू आने लगती है इसकी। सूजी मिलाने के पीछे कारण ये होता है कि जो लड्डू का दानेदार टेक्सचर है वो सूजी डालने के बाद बहुत ही फाइन आता है, इसलिए हमें थोड़ी सी सूजी को मिलाना ही है। और इस तरह जब दिखने लगे मिक्सचर हमारा लड्डू का तो समझ लेना चाहिए कि ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। और इसे कढ़ाई से नीचे उतार लेना है बर्तन में और चलाते हुए ठंडा होने देना है। ठंडा उतना होने देना है जितना कि हम हाथ से इसे छू सकें। और अगर ये रूखा रूखा थोड़ा लग रहा है तब इसमें बची हुई जो घी थी वो हम और ऐड करेंगे। और अगर ये सूखा सूखा नहीं लग रहा है, ऑयली ऑयली लग रहा है, तब आप इसमें घी मत ऐड कीजिएगा। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा घी ऐड किया है। और अब हमें डालना है इसमें चीनी पाउडर। और चीनी पाउडर जब ये मिक्सचर लगभग ठंडा हो जाए तब मिलाना है, हाथ से छूने लायक हो जाए तब।
और ध्यान रखना है कि बिल्कुल भी ये ठंडा ही ना हो जाए। ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ठंडा हो जाए तब हमें लड्डू बनाना है। हाथ से छूने लायक जब ये हो तब ही हमें इसे मिला करके और लड्डू बांधना है, क्योंकि ये बिल्कुल जब ठंडा हो जाएगा तब इसका जो लड्डू है वो आसानी से नहीं बनेगा। इसे अच्छी तरह से चीनी और लड्डू वाले मिक्सचर को हमें मिला लेना है और अच्छी तरह से मिलाते हुए हाथ से जब ये बिल्कुल छूने लायक हो जाए और हल्का हल्का गर्म हो तब हम इसका लड्डू बांधना स्टार्ट करेंगे। ये इस तरीके से लड्डू बांध बांध के तैयार करेंगे हम। ये देखिए कितना अच्छा लड्डू बना है। और इतने 200 ग्राम बेसन में लगभग 21 से 22 पीस लड्डू तैयार होता है, जिस साइज़ का मैंने बनाया है उस साइज़ का। आप लड्डू के साइज़ को अपने पसंद के हिसाब से छोटा और बड़ा भी कर सकते हैं। इस तरीके से लड्डू बांध लेना है और बहुत ही आसानी से ये लड्डू बनकर तैयार हो जाता है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, bell icon को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर मेरी recipes पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये तैयार है besan ke laddu, बहुत ही फटाफट से बन जाते हैं। ये देखिए कितने अच्छे लड्डू बने हैं, खाने में भी बहुत ही टेस्टी हैं। तो इसे फटाफट हम सारे लड्डू इसी तरह से बना करके तैयार कर लेंगे। किसी भी ओकेज़न पे बना सकते हैं लड्डू, चाहे तो पूजा हो तो पूजा में भी खुद से बनाएं, या फिर कोई ओकेज़न हो, कुछ मीठा खाने का मन हो तो भी बनाएं लड्डू। बहुत ही आसान होता है। और अगर आपको किसी तरह से कोई परेशानी हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन लिखकर ज़रूर पूछें। ये तैयार है besan ke ladoo, फटाफट से बन जाते हैं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो और नए रेसिपी के साथ। Take care and bye bye.